कोरोना वायरस वैक्सिन को लेकर भारत बायोटेक ने बड़ा एलान किया कमपनी का कहना है कि को वैक्सिन के लगाय जाने पर दुश परिणाम सामने आने की इस्थिती में कमपनी मुआफजा देगी भारत सरकार ने भारत बायोटेक से कोरोना वैक्सिन की 55 लाख डोज खरीदने का फैसला किया है कमपनी का कहना है कि वैक्सिन दिये जाने वाले शक्स को एक सहमती पत्र पर हस्ताक्षर भी करना होगा कंपनी का कहना है कि किसी अनहोनी की इस्थिती में कंपनी की तरफ से मुआवजा दिया जाएगा भारत बायोटेक ने कहा कि को वैक्सिन के लगाए जाने पर किसी लाभारती को कोई स्वास्ते समस्या होती है तो सरकारी अस्पताल में देख रेक की सोविधा मुहया कराई जाएगी कंपनी ने आगे कहा कि किसी गंभीर दुष्परिणाम की इस्थिती में कंपनी की तरफ से मुआवजा दिया जाएगा ये मुआवजा तब ही दिया जाएगा जब दुष परिणाम का कारण वैक्सिनेशन ही होगा बता दें कि पहले और दूसरे चरण के क्लिनिकल ट्रायल में को वैक्सीन ने एंटी डॉट्स उत्पन करने की ख्रमता देखी गई थी वैक्सिन बना रही कंपनी की तरफ से कहा गया है कि वैक्सिन की क्लिनिकल शमता के बारे में अब भी बताया जाना शेश है तीसरे फेज के क्लिनिकल ट्रायल के आखडों का अध्यन किया जा रहा है सेमती पत्र में इस बात का भी जिक्र है कि वैक्सिन लगाए जाने का मतलब ये बिलकुल भी नहीं है कि लाभार्थी को अब कोरोना संबंदी प्रोटोकोल का पालन नहीं करना है इसलिए कोरोना संबंदी गाइडलाइन्स का पालन करना अनिवार्य है इंडस्ट्री के जानकारों का कहना है क्लिनिकल ट्रायल के दौरान किसी आप्रिय घटना के लिए कंपनी जिम्मेदार होगी और कंपनी मुआवजा देगी अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई तो इसे लाइक और शेक करें साथ ही अपने व्यूज हमें कमेंट करके जरूर बताए डेली ट्रेंदिंग न्यूज के रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस्ट और इंट्रस्टिंग न्यूज के लिए